दोस्तो इस वक्त की सबसे खास और बड़ी ख़बर निकल कर सामने आ रही है जहां कौलिफायर मुकाबले में महंदर सिंग धोनी की टीम जिनने इस वरकिंग से मिले हार के बाद रिशाप पंद ने का इसा फैसला किया है जिसे तुनकर फैंस को बड़ा जटका लग गया है ज आपका ज़्यादा समयना लेते हुए चलिए सुरू करते हैं आज की ये बेहत खाओ इस वीडियो लेकिन उससे पहले दोस्तो अगर आप लोग भी रिशाप पंद को एक बहते इन विकेट कीपर वा कप्तान मानते हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शा प्रोडनी को लेकर श्रंकेत भी दे दिये हैं तो आखिर रिशाप पंद ने क्या कहा आईए हम आपको विस्तार से बताते हैं मैच के बाद रिशाप पंद ने भावखो कर कहा कि मैंने हर मैच में धिल्ली क्रेप्टर्स की जीत के लिए अपना 100% दिया है कुछ जगहों पर मेरी किस्मत ने साथ नहीं दिया लेकिन टीम का परदर्सन हमेशा बहतर रहा है प्रेंचाइजी ने विश्वास दिकाते हुए पहली बार मुझे कप्तानी शोपी और मैंने कप्तान के रूप में लग भग लग भग टीम में सब सही फैसले किये लेकिन अगर मैं फाइनल न बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं